नमस्कार दोस्तों, SIRJEE CLASSES में आपका स्वागत है। तो हम लोग कंप्यूटर बेसिक सब्जेक्ट डिस्कस कर रहे थे RRB NTPC exam के लिए, जो कि आपका ये CBT-1 और CBT-2 दोनों के लिए हेल्पफुल रहेगा। तो अभी तक जितने भी लेक्चर्स हमने कवर किए हुए हैं RRB NTPC के लिए कंप्यूटर का, तो हमने जो है इसका अलग से प्लेलिस्ट क्रिएट कर दिया है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, वहाँ पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, तो वहाँ जाके आप लोग सारे वीडियो को देख सकते हैं। और इसके अलावा देखिए हमने ऑलरेडी इन्वायरमेंट बेसिक्स का पूरा कंप्लीट जो है क्लास हमने आपके लिए बना दिया, उसका पूरा वीडियो हमने कंप्लीट करा दिया है और साथ में उसका हमने pdf भी प्रोवाइड किया हुआ है। तो आपको जो है प्लेलिस्ट का लिंक और साथ में जो pdf का लिंक है दोनों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे। तो वहाँ जाके आप लोग प्रीवियस सारे वीडियो को देख सकते हैं और pdf को भी आप लोग बाई कर सकते हैं। और कंप्यूटर का भी जो है आपको हम एक दो दिन में प्रोवाइड कर देंगे पूरा कंप्लीट pdf, जिसमें कि आपको जो है जो इसमें थ्योरी रहेंगे और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी रहेंगे जो कि आपका RRB NTPC में पूछे गए हुए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का सेशन। तो प्रीवियस क्लास में हमने जो है कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और लैंग्वेज के बारे में हमने स्टडी किया था। तो आज जो है हम लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में देखेंगे। तो इसमें भी जितने भी ऑफिस MS-OFFICE के जो पैकेज आते हैं आपके, जैसे M S Word, M S Excel, M S PowerPoint, तो इन सभी के बारे में देखेंगे। और जो भी इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स होते हैं जो कि अब एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो सारा कुछ हम लोग इसमें देखेंगे। तो देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है तो ये डेवलप किया गया था माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा अराउंड नाइनटीन एटीज़ के दौरान में। तो देखिए जितने भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आपके हैं तो ये सारे जो हैं एक कलेक्शन ऑफ सॉफ्टवेयर आपके हैं, जिसमें कि आपको एक स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म करने के लिए जो है मेनली ये ऑफिशियल वर्क आपको प्रोवाइड करते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको अगर टेक्स्ट में डॉक्यूमेंट क्रिएट करनी होती है तो उसके लिए जो है आपको एम एस वर्ड का यूज़ आप लोग करते हैं। उसी तरीके से मान लीजिए कि आपको प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर आपके बने प्रेजेंटेशन आपको बनानी होती है तो उसके लिए पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके से मेनली जो है MS-OFFICE के द्वारा फाइव पैकेजेस प्रोवाइड किए जाते हैं, जिसमें कि मेजर वर्क आपको प्रोवाइड करने के लिए दिया जाता है, जिसमें कि आपका पहला एम एस वर्ड, तो ये जो है आपका एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है। और वहीं दूसरा आपका एम एस एक्सेल है, तो ये आपका एक टेबुलर डेटा फॉर्मेटिंग सॉफ्टवेयर आपका है। फिर तीसरा आपका है that is M S PowerPoint, जिसमें कि आप लोग प्रेजेंटेशन तैयार आप लोग कर सकते हैं। इसके अलावा अगला आपका that is M S Access, तो ये जो है आपका एक डेटाबेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है, जिसमें कि डेटाबेस आप लोग तैयार कर सकते हैं। और उसके साथ में जो एम एस आउटलुक आपका है, तो ये एक ईमेल क्लाइंट जो है आपका इसमें फैसिलिटी आपको प्रोवाइड करती है। तो ये सारे जो है एम जो इंपॉर्टेंट आपका है, जो कि ऑफिस MS-OFFICE का जो पैकेज आता है, तो इसमें ये सारी चीज़ आपको कंबाइनली उसमें आपको मिलते हैं। इसके अलावा देखिए आजकल का जो MS-OFFICE आपका आता है, जो एम एस टेन या फिर जो और भी जो वर्जन इसके हैं, तो इसमें आपको और भी फीचर्स आपको देखने को मिल सकते हैं इसके अलावा। लेकिन जो मेनली फाइव पैकेजेस है तो ये हर जो रहते हैं MS-OFFICE रहते हैं तो उसमें आपको मिलते ही हैं। तो ये सारे देखिए जितने भी MS-OFFICE के जो पैकेजेस है तो इसके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम आपको चाहिए दैट इज़ माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़। तो इसमें आपको ये सारे जो है पैकेजेस आपके रन करेंगे। तो देखिए यहाँ पे कुछ आपके क्वेश्चन पूछे गए थे RRB NTPC के प्रीवियस ईयर में। तो क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे है कि Microsoft corporation was founded in, तो माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन जो है ये कब फाउंड किया गया था। तो देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट आपका थी एक मल्टीनेशनल कंप्यूटर टेक्नोलॉजी कॉर्पोरेशन है, जो कि ये फाउंड हुआ था आपका अप्रैल फोर नाइनटीन सेवेंटी फाइव में बाय बिल गेट्स और इसके साथ में जो इनके साथ में जो और जो इनके साथ में कलीग थे पॉल एलन, तो इन्होंने न्यू मैक्सिको के अल्बुकर्क में इन्होंने इसकी फाउंडेशन की थी। तो देखिए यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 1975, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। और वहीं पे अगला क्वेश्चन आपका दिया हुआ इसमें कि Bill Gates co founded the Microsoft corporation in 1975 with. तो बिल गेट्स जो है इन्होंने जैसे माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन की फाउंडेशन की थी 1975 में, तो इसके साथ और कौन थे? तो ऑप्शन में देखिए था Chris Hughes, Tim Berners Lee, Steve Paul Jobs या फिर पॉल जी एलन। तो इसमें देखिए आपका दिया हुआ है पॉल जी एलन है, जो कि इन्होंने इसके साथ इन्होंने इनके साथ मिल के फाउंडेशन की थी इसकी। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तो जो माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन आपका 1975 में इसकी फाउंडेशन की गई थी, लेकिन जो MS-OFFICE का जो पैकेजेस है आपका, तो वो जो है डेवलप की गई थी उसे 1980 के अराउंड। तो आइए अब हम लोग यहाँ पे जो है एक एक करके सबको देखते चलते हैं हम लोग जितने भी MS-OFFICE के आपके पैकेजेस है। तो पहला आपका देखिए यहाँ पे है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, जिसे शॉर्ट में हम लोग एम एस वर्ड भी हम लोग बोलते हैं। तो देखिए जो एम एस वर्ड है तो आपका एक वर्ड प्रोसेसिंग बेस्ड एप्लीकेशन आपका है, जिसमें कि इसमें आप लोग जो है टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट को आप लोग क्रिएट कर सकते हैं। और ये मोस्ट वाइडली और साथ में जो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर है, जो कि हर कंप्यूटर में मतलब जितने भी रहते हैं टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट क्रिएट जाते हैं तो वो वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर से ही आपके यानी कि एम एस वर्ड से ही क्रिएट किए जाते हैं आपके। तो मेनली इसमें आप टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट आप क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपको कोई भी टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट आपको क्रिएट करनी होती है, क्वेश्चन पेपर आपका हो गया है या फिर और भी जो इसी से रिलेटेड रहते हैं, तो वो सारा चीज़ इसके थ्रू आप लोग कर सकते हैं। तो इसमें देखिए बहुत सारे टूल्स भी प्रोवाइड किए जाते हैं, जिससे कि आप लोग इसमें आप कंपोज कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और साथ में जो डॉक्यूमेंट रहते हैं उनको प्रिंट भी करा सकते हैं और उसका फॉर्मेट भी कर सकते हैं डिफरेंट फ़ॉन्ट्स में या फिर डिफरेंट तरीके से। तो इसमें बहुत सारे फीचर्स आपके अवेलेबल रहते हैं। जैसे आप MS-OFFICE का एम एस वर्ड का विंडो आप लोग ओपन करते हैं तो आपको जो है ये सारा फीचर्स उसमें आपको मिल जाएंगे। जैसे वर्किंग एरिया आपका रहता है, इसके अलावा जो कर्सर आपका यहाँ पे दिखाई देगा, रूलर रहते हैं ऊपर में, इसके अलावा फॉर्मेटिंग टूल बार रहते हैं और इसके साथ में ऊपर मेनू बार, टाइटल बार और साथ में कुछ स्टैंडर्ड टूल बार रहते हैं यहाँ पे, जिससे कि आप लोग स्टाइल, फॉन्ट ये सारे चीज़ जो है आप लोग यहाँ पे एडिट कर सकते हैं और उसको बदल सकते हैं। तो ये सारा चीज़ जो है फैसिलिटी अवेलेबल रहता है आपका। जब आप लोग एम एस वर्ड को ओपन कीजिएगा तो इस तरह का विंडो आपका ओपन रहेगा। और डॉक्यूमेंट जो आपके इसमें आप बना सकते हैं तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप क्रिएट कर सकते हैं, तो मेनली इसमें आपका जैसे पोस्टर टाइप का हो गया, रिपोर्ट हो गया, लेटर हो गया, इसके अलावा जो वेब पेजेस है, न्यूज़ लेटर है, तो ये सारा चीज़ आप लोग इससे कर सकते हैं। तो इसका एग्जाम्पल देखिए, यदि एम एस वर्ड का एग्जाम्पल आपसे पूछा जाए कि वो कौन कौन सा है, तो इसमें देखिए आपका पहला है word star, easy word, notepad for Windows. तो ये जो है आपके एग्जाम्पल है एम एस वर्ड के। तो इसका देखिए जो फाइल फॉर्मेट होता है, यानी कि जो भी आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप लोग कोई भी डॉक्यूमेंट क्रिएट करते हैं तो उसका एक फाइल फॉर्मेट होती है आपकी, that is dot D O C. तो ये आप लोग याद रखना, ये पूछा जाता है आपसे। अब यहाँ पे देखिए मेन इंपॉर्टेंट SHORTCUT की है जो कि आपका एम एस वर्ड से रिलेटेड है, ये इनसे क्वेश्चन आपके पूछे ही जाते हैं एग्जाम्स में आपके। तो आपको जो है इन सारे शॉर्टकट्स को आपको याद करना होगा, एग्जाम में आपको क्वेश्चन इससे पूछे जाते हैं। तो ये कुछ स्टैंडर्ड टूल बार आपके हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको कोई अगर न्यू जो है ओपन करना होगा, कोई भी न्यू डॉक्यूमेंट आपको क्रिएट करनी होगी, तो उसके लिए सिंपल SHORTCUT आपका रहता है that is control plus N. तो कंट्रोल प्लस एन अगर आप प्रेस करते हैं तो एक नया जो डॉक्यूमेंट आपका क्रिएट हो जाएगा।
फिर उसके बाद अब ओपन करना रहता है तो इसके लिए आपको प्रेस करना है कंट्रोल प्लस ओ या फिर कंट्रोल प्लस एफ ट्वेल्व। तो इससे जो है आपका कोई भी एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट रहेगा तो आपका ओपन हो जाएगा। और वहीं पे और भी ऑप्शन आपके रहते हैं यहाँ पे, जैसे आप देख सकते हैं alt plus control plus F two. तो उतना नहीं है, बस आप लोग जो ऊपर रहते हैं इतना आप लोग याद रखना। इसके अलावा देखिए सेव करने के लिए कंट्रोल प्लस एस से भी आप लोग कर सकते हैं या फिर शिफ्ट प्लस एफ ट्वेल्व से भी आप लोग कर सकते हैं, कोई भी जो एक्टिव डॉक्यूमेंट रहता है उसके लिए। और सेव हैज करने के लिए आप लोग सिंपली एफ ट्वेल्व प्रेस कीजिएगा तो इसके थ्रू भी हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिए प्रिंट करने के लिए जो है आपका कंट्रोल प्लस पी प्रेस कीजिएगा तो आपका कोई भी जो डॉक्यूमेंट रहेगा वो प्रिंट आपका कर देगा। और वहीं पे प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए इसका SHORTCUT की होता है कंट्रोल प्लस एफ टू। फिर इसके बाद और भी रहता है आपके, जैसे स्पेलिंग चेक करने के लिए एफ सेवन आप प्रेस कर सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा जैसे कट करने के लिए कंट्रोल प्लस एक्स ये आपका SHORTCUT की है, और कॉपी करने के लिए रहता है आपका कंट्रोल प्लस सी, और वहीं पे पेस्ट करने के लिए इसका SHORTCUT की है कंट्रोल प्लस भी या तो फिर शिफ्ट प्लस इंसर्ट के थ्रू भी आप लोग कर सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स की हैं जो कि आपका एम एस वर्ड से रिलेटेड है। तो इनसे आपके क्वेश्चन बराबर आपके पूछे ही जाते हैं और ये सारा चीज़ आपका दिया हुआ है लिस्ट में टोटल। तो यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन आपके पूछे गए थे RRB NTPC के प्रीवियस ईयर में, जो कि आपका यही टॉपिक से रिलेटेड है। तो क्वेश्चन देखिए आपका है कि dash clicking on the mouse selects the entire paragraph by default while working with text document in M S Word. तो देखिए जब एम एस वर्ड में आप वहाँ पे आप वर्क करते हैं उस पर, तो उसमें देखिए जो है माउस को आप कितने बार क्लिक करने पर जो है या फिर डिफ़ॉल्ट रूप से पूरे पैराग्राफ का आपका चयन कर लेता है। तो देखिए जब आप लोग ये एक्सपेरिमेंट आप लोग करके देखना, यदि आप लोग माउस को अगर तीन बार आप क्लिक करते हैं यहाँ पे, यानी कि ट्रिपल टाइम बार अगर आप उसको क्लिक करते हैं तो जो पूरा पैराग्राफ रहता है तो उसका वो पूरी तरीके से उसको चयन कर लेगा, यानी कि उस सभी को वो सेलेक्ट कर लेगा जब वही आप लोग वर्क करते हैं एम एस वर्ड में। तो ये चीज़ आप लोग प्रैक्टिकली भी करके देख सकते हैं। तो तीन बार इसमें करनी होती है। तो ऑप्शन देखिए इसको राइट आंसर ऑप्शन टू आपका हो जाएगा ट्रिपल। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कि while editing a text document in MS Word the combination key used for copying and pasting the text are respectively. तो यहाँ पे देखिए आपसे सिंपल SHORTCUT की पूछा गया हुआ है कॉपी करने के लिए और पेस्टिंग करने के लिए। तो देखिए कॉपी करने के लिए जो SHORTCUT की आपका रहता है that is control plus C, और वहीं पे पेस्ट करने के लिए रहता है आपका SHORTCUT की कंट्रोल प्लस we. तो ऑप्शन टू जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से ही क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो आपको जो है सभी के SHORTCUT की आपको याद रखने होंगे जो कि आपका रिलेटेड है एम एस वर्ड से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि M S Word is an application is an example of. तो एम एस वर्ड जो है आपका ये एग्जाम्पल किसका है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, कंपाइलर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है या फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो इसका एग्जाम तो आपका देखिए जो एम एस वर्ड है तो ये एक एप्लीकेशन बेस्ड सॉफ्टवेयर है जो कि आपको हमने ऑलरेडी बताया हुआ है। तो ऑप्शन वन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए ये भी क्वेश्चन आपको पूछे गए थे RRB NTPC के प्रीवियस ईयर में कि which of the following is not an example of a word processor. तो कौन सा इनमें से एक वर्ड प्रोसेसर का एग्जांपल आपका नहीं है। तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है I B M Lotus, Symphony, Microsoft Word, Google Docs या फिर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। तो देखिए जो वर्ड प्रोसेसर आपके है इसमें से तीनों आपके दिए हुए हैं, I B M Lotus Symphony, Microsoft Word, Google Docs. और जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल आपका है तो ये एक अलग मतलब कि है आपका, जिसमें कि आप लोग टेबुलर डेटा का आप इसमें क्रिएट कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, जो कि वर्ड प्रोसेसर का एग्जाम्पल नहीं है, ये आपका एक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि which key combination is used for pasting text in the M S Word. तो एम एस वर्ड में आपका जो है पेस्टिंग करने के लिए कौन सा कॉम्बिनेशन हम लोग यूज़ करते हैं, तो पेस्टिंग करने के लिए कंट्रोल प्लस भी हम लोग यूज़ करते हैं SHORTCUT की। तो ऑप्शन ए जो है इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि आपके SHORTCUT की से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हुए हैं। फिर अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे दिया आपका यहाँ पे कि start menu is a start menu in a standard personal computer is. तो स्टार्ट मेनू जो है आपका एक स्टैंडर्ड पर्सनल कंप्यूटर में ये आपका क्या है, तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है पार्ट ऑफ ए हार्डवेयर और set of option and command या फिर nothing but the status bar या नेटवर्क रिलेटेड। तो देखिए जो स्टार्ट आपका रहता है, जो कि ये आपके रहते हैं सभी मेनू में स्टैंडर्ड पर्सनल कंप्यूटर में, तो ये एक सेट ऑफ ऑप्शंस होते हैं और साथ में सेट ऑफ कमांड्स होते हैं, जिसके थ्रू आप लोग जो है बहुत सारा फीचर्स कर सकते हैं, इसमें अवेलेबल आपके रहते हैं। तो ये चीज़ आप लोग प्रैक्टिकली करके देख सकते हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। फिर अगला देखिए कि dot D O X E is a file created with. तो इसमें देखिए जो dot D O C X जो आपका है, तो ये फाइल आप लोग क्रिएट करते हैं किसमें, तो ये आपका रहता है जैसे वर्ड प्रोसेसर बेस्ड सॉफ्टवेयर आपका जो रहते हैं, यानी कि जो वर्ड प्रोसेसर बेस्ड जो भी डॉक्यूमेंट आप क्रिएट करते हैं तो उसका आपका जो फॉर्मेट रहता है that is dot D O C. अब इसमें एक्स भी आपका लगा रहता है, तो ये भी आप लोग याद रखना है इसका। तो ये आपका जैसे है वर्ड प्रोसेसर का है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है इसका। फिर अगला देखिए एम एस एक्सेल आपका है, दैट इज माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल है। तो ये आपका एक इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर आपका है, जो कि मेनली हम लोग इसका यूज़ करते हैं। हम लोग जैसे मान लीजिए कोई भी इंफॉर्मेशन आपका रहता है अकाउंटिंग पर्पज से रिलेटेड, तो उसको मान लीजिए कि आपको अगर एनालाइज करना होता है या फिर शेयरिंग करना होता है या मैनेज करना होता है, जितने भी अकाउंटिंग पर्पज़ के आपके इन्फॉर्मेशन रहते हैं, तो आप लोग जो है इसके थ्रू कर सकते हैं। और साथ में कोई भी मान लीजिए कि अगर आपको मैथमेटिकल कैलकुलेशन करनी होती है या फिर बजटिंग या फिर बिलिंग करनी होती है, तो ये सारा चीज़ भी आप लोग जो है परफॉर्म कर सकते हैं एम एस एक्सेल के थ्रू। तो स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जो आपका यानी कि जो एम एस एक्सेल है, तो ये इसमें देखिए एक matrix of rows and columns आपके रहते हैं। जैसे कि मान लीजिए अकाउंटिंग लेजर आप करते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं जो एम एस एक्सेल आपका खुलेगा तो कुछ इस तरीके से इसमें मैट्रिक्स रहते हैं इसके, जिसमें कि रोज एंड कॉलम आपके रहते हैं। और इसमें देखिए जो वर्किंग जो आपका रहेगा विंडो इसमें, यानी कि जो आपका जिसमें आप लिखते होंगे कोई चीज़ मान लीजिए जिसमें आप लोग एडिट करते होंगे उसमें, तो वो आपका जो ब्लैक कलर से ये आपका मतलब कि डार्क रहेगा, तो उसको बोलते हैं हम लोग एक्टिव सेल बोलते हैं हम लोग, जिसमें कि करंटली वर्किंग होती है, तो वो आपका जो है वो पूरे तरीके से डार्क हो जाएगा, तो उसको हम लोग एक्टिव सेल हम लोग बोलते हैं। और स्प्रेडशीट प्रोग्राम जो आपका रहता है तो इसके साथ में और भी आप बहुत सारे चीज़ क्रिएट कर सकते हैं, जैसे कि ग्राफ हो गया, इसके साथ में पिक्चर भी आप इंसर्ट कर सकते हैं और चार्ट भी इंसर्ट कर सकते हैं, और साथ में डेटा का भी एनालिसिस इसमें आप लोग कर सकते हैं। तो इसमें देखिए बहुत सारे फीचर्स अवेलेबल आपके रहते हैं यहाँ पे।
तो इसका एग्जाम्पल की हम बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल आपका हो गया दैट इज़ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, जो कि सिंपली एम एस एक्सेल हम लोग बोलते हैं। इसके अलावा कोरल क्वाड्रा प्रो आपका हो गया, स्नोबॉल हो गया, लोटस वन टू थ्री हो गया। तो ये सारे एग्जाम्पल आपके हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के। और जो फाइल फॉर्मेट आपका रहता है, फिर जो extension रहती है एम एस एक्सेल में जो भी आप डॉक्यूमेंट क्रिएट करती हैं तो उसका होता है dot Excel X C, Excel X या फिर डॉट एक्सेल एस रहती है इसकी। तो ये दोनों आपके फाइल फॉर्मेट रहते हैं। अब यहाँ पे देखिए SHORTCUT की आपके एम एस एक्सेल से रिलेटेड, जो कि आपके इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है SHORTCUT की का। जैसे मान लीजिए एफ टू प्रेस करते हैं एम एस एक्सेल में, तो इससे जो है आपका जो भी जितने भी सेलेक्टेड जो सेल रहता है आपका, तो वो एडिट करने के लिए आपका हो जाएगा। कोई भी सेलेक्टेड सेल आपका आप एडिट कर सकते हैं एफ टू सिंपली से। और अगर आप लोग एफ फाइव प्रेस करते हैं तो कोई भी मान लीजिए स्पेसिफिक सेल होगा तो वहाँ पे आप लोग जा सकते हैं इसके थ्रू। जैसे मान लीजिए सी सिक्स आपने प्रेस किया तो मान लीजिए सी सिक्स पे आपका चला जाएगा। अगर एफ फाइव आप लोग प्रेस करते हैं कोई भी स्पेसिफाइड सेल रहेगा वहाँ पे आपका चला जाएगा। फिर उसके बाद एफ सेवन से जो है आपका इसमें स्पेल चेक आपका कर सकता है, सिलेक्टेड टेक्स्ट जो भी रहेंगे आपको उसमें स्पेलिंग चेक कर देगा आपको। इसके अलावा चार्ट क्रिएट करने के लिए एफ इलेवन आप लोग कर सकते हैं। और करंट जो है डेट आपका टाइम इंटर करने के लिए, टाइम इंटर करने के लिए कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्रेस करनी होती है। और वहीं करंट डेट इंटर करने के लिए कंट्रोल प्लस सिंपली प्रेस आपको करना रहता है इसमें। फिर इसके बाद और भी ऑप्शन आपके दिए हुए इसमें साथ में इंसर्ट न्यू वर्कशीट ऐड करने के लिए alt plus shift plus F one press करनी होती है। इसके अलावा देखिए इसमें मेन आपका ये वाला है, ये दिया था आपसे कि select the all the contents of the worksheet. Worksheet में जितने भी कंटेंट रहते हैं उनको सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल प्लस एफ प्रेस की जाती है। और साथ में मान लीजिए कि जो करंट वर्कबुक है, वर्कबुक उसको बोलते हैं हम लोग कि जिस पे आप मतलब कि जो पूरा पेज आपका खुला रहता है उसको बोलते हैं हम लोग, तो उसको मिनिमाइज करने के लिए control plus F nine press की जाती है। और मैक्सिमाइज करने के लिए जो सेलेक्टेड वर्कबुक है तो उसके लिए control plus F ten press की जाती है। फिर इसके अलावा और भी आप इसमें देख सकते हैं, आप यहाँ पे जैसे इंटायर कॉलम को सेलेक्ट करना है तो उसके लिए कंट्रोल प्लस स्पेस होती है। और वहीं सेलेक्ट इंटायर रो करने के लिए, रो को पूरा सेलेक्ट करने के लिए शिफ्ट प्लस स्पेस प्रेस की जाती है SHORTCUT की में। तो यहाँ पे देखिए कुछ क्वेश्चन आपके पूछे गए थे एम एस एक्सेल से related R R B N T P C exam में प्रीवियस ईयर के। तो क्वेश्चन आपका है कि workbook in a computer application is basically related to. तो वर्कबुक जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन में आपका तो बेसिकली किससे रिलेटेड आपका है, तो इसका देखिए राइट आंसर ऑफ वन आपका हो जाएगा that is M S Excel. तो एम एस एक्सेल से रिलेटेड आपका है वर्कबुक। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में आपका जो है तो वर्कबुक एक कलेक्शन आपका होता है दैट इज वन और मोर स्प्रेडशीट्स का ही, जिसमें कि आप लोग जो है वो आप लोग जैसे परफॉर्म करते हैं मैथमेटिकल ऑपरेशन, तो ये सारा चीज़ आपका कलेक्शन होता है जो कि आपका वर्कबुक हो गया। और इसमें देखिए जैसे आप बोलते हैं हम लोग इसको वर्कशीट भी हम लोग बोल सकते हैं, तो ये आपका एक सिंगल फाइल में ही रहता है आपका सारे चीज़। फिर उसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए दिया आपका यहाँ पे कि a formula in M S Excel starts with dash symbol. तो जितने भी फार्मूला आपके रहते हैं एम एस एक्सेल में तो वो जो है आपका किस सिंबल के साथ स्टार्ट होती है। तो जितने भी एम एस एक्सेल के आपके जो फार्मूला रहते हैं आपके, तो वो जो है आपका इक्वल टू के साथ ही आपका ये जो है स्टार्ट होती है। और इसके बाद मान लीजिए कोई भी स्पेसिफिक टेक्स्ट टैग आप लोग वहाँ पे डालते होंगे आप लोग वहाँ पे करने के लिए, तो जो है आपका उसके बाद आप लोग कर सकते हैं। तो यानी कि जितने भी आपके रहेंगे तो वो जो आपका इक्वल टू सिंबल आपका रहता है तो इसी के थ्रू होती है। तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे यही याद रखना है। फिर अगला देखिए कि in M S Excel what is the function inside the another function called. तो इसमें देखिए क्वेश्चन सिंपल आपका है कि एम एस एक्सेल जो आपका है कि जैसे कोई फंक्शन है और अनदर फंक्शन के इनसाइड में उसको हम लोग क्या बोलते हैं, तो इसको देखिए बोलते हैं हम लोग नेस्टेड फंक्शन हम लोग बोलते हैं, जो कि आपका ये कम्प्लीटली जो रहता है कि पेरेंट फंक्शन के अंदर में आपका कंटेंट रहती है, तो इसको बोलते हैं हम लोग दैट इज नेस्टेड फंक्शन, जिसमें कि आपका फंक्शन के अंदर ही एक और फंक्शन आपकी रहती है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि what is the standard Windows keyboard shortcut key combination for redo. तो रीडो के लिए जो है आपका इसमें से कौन सा SHORTCUT की है, तो देखिए इसके लिए जो SHORTCUT की आपका रहता है यहाँ पे that is control plus shift plus Z है आपका। तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिए आपका एम एस पावर पॉइंट है। तो देखिए जो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट आपका रहता है तो इस सॉफ्टवेयर के थ्रू जो है आप लोग कोई भी मान लीजिए आपको अगर प्रेजेंटेशन तैयार करनी होती है जिसमें कि आप लोग उसमें ग्राफिक्स, इमेज या फिर वीडियो सारे चीज़ आप लोग ऐड कर सकते हैं। ये सारे फीचर जो है अवेलेबल होते हैं एम एस पावर पॉइंट में। तो प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर जो आपका रहता है यहाँ पे जिसमें कि आप लोग स्लाइड्स आप लोग तैयार करते हैं इसमें, जो कि आपका इन्फॉर्मेशन रहता है, डिस्प्ले करता है आपका जो भी उसमें रिलेवेंट चीज़ आप डालते हैं उसमें। तो जितने भी आपके प्रेजेंटेशन रहते हैं तो वो स्लाइड्स के फॉर्म में आपके इसमें क्रिएट होते हैं। तो प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर जो है इसमें आपका और भी टूल्स अवेलेबल रहते हैं जिसमें कि आप लोग इसमें इंसर्ट कर सकते हैं बहुत सारे चीज़ों को। जैसे आप लोग मान लीजिए ग्राफिक्स इमेज डाल सकते हैं, इसके अलावा साउंड और विजुअल इफेक्ट और वीडियो भी, ये सारा चीज़ फीचर्स अवेलेबल रहते हैं इसके अंदर में। और साथ में बहुत सारे फीचर्स भी आपके अवेलेबल रहते हैं इसके अंदर में, जैसे कि आप यहाँ पे कुछ जैसे आप इसमें सिंबल डाल सकते हैं, इसके अलावा फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं और भी साथ में आप लोग जो थीम्स चेंज कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, तो ये सारा फीचर्स अवेलेबल रहती है इसके अंदर में। तो जो फाइल फॉर्मेट आपका रहता है, जो भी डॉक्यूमेंट आप क्रिएट करते हैं एम एस पावर पॉइंट में, तो उसका होता है डॉट पी पी टी एक्स या फिर जो डॉट पी पी टी आपका रहता है यहाँ पे। तो एम एस पावर पॉइंट में आप लोग देखिए और भी बहुत सारी चीज़ इसमें डाल सकते हैं, इमेज और साउंड फॉर्मेट आपका बेसिकली, जो कि फॉर्मेट आप किसी भी टाइप का हो, जैसे आपका जी आई एफ का, बी एम पी का, पी एन जी का, जे पी जी का, डॉट जी ए वी का या फिर डब्ल्यू ए वी का, डॉट एम आई डी का। तो ये सारे जो आपके रहते हैं, जो मतलब कि ये दिए हुए आपके फॉर्मेट है, तो ये सभी फॉर्मेट में ऐड किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए SHORTCUT की आपका है जो कि एम एस पावर पॉइंट से रिलेटेड आपके है और इसका डिस्क्रिप्शन भी दिया हुआ है। तो मेनली इनसे क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि अगर आपको स्लाइड शो आपको व्यू करना है तो उसके लिए सिंपली आपको एफ आई प्रेस करना है। तो जितने भी स्लाइड आपके रहते हैं तो वो आपका जो है व्यू होना शुरू हो जाएगा। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे एक और आपका पूछा जाता है इसमें कि जैसे आपको नेक्स्ट स्लाइड पे आपको मूव करना है या नेक्स्ट एनिमेशन पे, तो उसके लिए सिंपली आपको स्पेस बार आपको क्लिक करना है, या फिर आप लोग माउस को भी क्लिक कीजिएगा तो उसके थ्रू भी जो है आपका नेक्स्ट स्लाइड पे मूव हो जाएगा। और मान लीजिए कि कोई भी जैसे प्रेजेंटेशन आप चला रहे हैं उसको स्टॉप करना है आपको, तो उसके लिए जो है आपको सिंपली यहाँ पे एस प्रेस करना है तो आपका वो स्टॉप हो जाएगा। और वहीं पे जैसे मान लीजिए स्लाइड को स्लाइड शो चल रहा है आपका, उसको एंड करना है तो सिंपली स्केप की प्रेस कीजिए, तो उससे जो है आपका जो स्लाइड शो आपका रहेगा तो वो एंड हो जाएगा।
फिर इसके बाद देखिए और भी इंपॉर्टेंट जो SHORTCUT की है एम एस पावर पॉइंट से रिलेटेड आपके, तो जैसे मान लीजिए कि आपको कोई अगर नया स्लाइड को इंसर्ट करना है तो उसके लिए SHORTCUT की आपका that is control plus M. और कोई मान लीजिए कि आपको न्यू ब्लैंक प्रेजेंटेशन आपको ओपन करना है तो उसके लिए SHORTCUT की आपका कंट्रोल प्लस एन है आपका। और वहीं पे मान लीजिए डायलॉग बॉक्स ओपन करना है तो उसके लिए आपका कंट्रोल प्लस ओ। और उसके बाद फिर देखिए और भी इसमें आपका दिया हुआ है यहाँ पे, जैसे प्रेजेंटेशन को क्लोज करना है तो उसके लिए सिंपल SHORTCUT की है कंट्रोल प्लस डब्लू। और वहीं पे देखिए आपका यहाँ पे ये भी आपसे पूछा जाता है कि जैसे कर्जर को आपको मान लीजिए कि मूव करना है बिगिनिंग ऑफ द प्रेजेंटेशन पे, तो उसके लिए सिंपल प्रेस कीजिए कंट्रोल प्लस होम। और वहीं पे कर्जर को मान लीजिए आपको मूव करना है प्रेजेंटेशन के एंड में, तो उसके लिए सिंपल आपका है कंट्रोल प्लस एंड आपका है। फिर इसके बाद देखिए अगला आपका है that is M S Access है। तो देखिए जो एम एस एक्सेस आपका है तो ये एक एप्लीकेशन है जिसके थ्रू जो है आप लोग इसमें डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस जो आपका है तो ये एक रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का आपका ये एग्जाम्पल है। तो ये आप लोग याद रखने, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो एक्सेस जो आपका एक टूल है जिसमें कि डेटाबेस आप लोग मैनेज कर सकते हैं। और डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या होती है तो इसके लिए जो है आपको और डिटेल में पढ़ना होगा, तो उसके लिए आपको उतना डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली जो डेटाबेस आपका रहता है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो है, तो इसके अंदर में जो डेटा रहते हैं आपके, मान लीजिए कोई भी आप ऑफिशियल वर्क कर रहे हैं तो बहुत सारे डेटा रहता है, एम्प्लॉय का सैलरी, वर्किंग आवर या फिर जो इंपॉर्टेंट डिटेल्स रहते हैं, तो उन सभी को एक बेस्ड उनका डेटाबेस क्रिएट करके रखनी होती है। तो उसके लिए जो है यही यूज़ किया जाता है that is M S Access का। इसके साथ में जो है आप लोग बहुत सारे चीज़ इसमें कर सकते हैं जो कि आपका अलाउ करता है, जिसके थ्रू जो है आप लोग कंप्लीट डेटाबेस क्रिएट कर सकते हैं और डिजाइन कर सकते हैं, और बहुत ही सिंपल तरीके से इसमें, और जिसमें कि डेटा को मेंटेन करना, उसका एंट्री करना, तो ये सारे चीज़ जो रहते हैं बहुत ही आसान होते हैं इसमें, तो इसीलिए इसका यूज़ किया जाता है एम एस एक्सेस का। फिर अगला देखिए आपका है माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है। तो माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक जो है तो ये मेल क्लाइंट बेस और पर्सनल इंफॉर्मेशन मैनेजर आपका, जो कि ये अवेलेबल आता है आपका जो part of Microsoft Office suite में। तो सिंपली आपका एक ईमेल क्लाइंट बेस आपका एक जो कि आपका रिलेटेड आपका माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक है। और देखिए जो विंडोज़ मोबाइल डिवाइसेस आपके रहते हैं उसमें, तो ये इसमें भी जैसे आपका वर्जन में अवेलेबल रहते हैं, एम एस आउटलुक में भी इनेबल रहते हैं आपके, उसमें भी मिलते हैं आपको। तो इसके लिए जो आपको इनेबल करना रहता है, यूजर को जो है सिंक्रोनाइज करना रहता है अपना ईमेल्स को, तो जो भी उनके डेटा रहेंगे स्मार्टफोन्स के अंदर में, तो वो जो है आपका सिंक्रोनाइज हो जाएगा इसके थ्रू। इसके अलावा देखिए कुछ EXTENSION हम लोग देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट EXTENSION है कि इसका जैसे मीनिंग क्या है, कौन कौन से टाइप के फाइल आपके होते हैं। तो देखिए जो डॉट ई एक्स सी टाइप के जो आपके EXTENSION जो रहते हैं, तो ये सारे जो आपके एग्जीक्यूटेबल फाइल्स होते हैं मेनली। और वहीं पे जो डॉट कॉम से रहता है EXTENSION आपका, तो ये होता है आपके कमांड फाइल्स होते हैं। और वहीं पे डॉट बी ए टी जो रहता है आपका, तो ये होता है सारे बैच फाइल। और डॉट डी ओ सी से जितने भी आपके EXTENSION रहते हैं, तो ये सारे डॉक्यूमेंट फाइल्स आपके होते हैं। और डॉट टी एक्स टी से जो रहता है, तो ये सारे टेक्स्ट फाइल आपके होते हैं। और डॉट पी आर जी से जो रहता है आपका, तो ये सारे प्रोग्राम के फाइल्स आपके रहते हैं। और डॉट ओ वी आर से सारे आपके ओवरलेज रहते हैं। और वहीं डॉट सी से आपका जो ये सारे सिस्टम फाइल्स आपके होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट EXTENSION है आपके, तो आपको जो इनको याद रखना है, इनसे भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं।
तो आइए हम लोग यहाँ पे जो है और क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, जो कि आपके RRB NTPC के प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। तो क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे है कि in a Windows based computer two files can not be in the same folder if. तो यहाँ पे विंडोज बेस्ड जो कंप्यूटर आपके रहते हैं तो उसमें दो फाइल को मान लीजिए कि अगर आपको रखना है तो वो जो है आपका सेम फोल्डर में नहीं रह सकता है आपका, तो वो कब आपका नहीं रहेगा। तो ऑप्शन में देखिए आपका यहाँ पे दिया हुआ है कि they have different name but same creation date. तो देखिए कोई भी अगर आप लोग जो है फाइल को आप क्रिएट करते हैं सेम डेट में, लेकिन उनका डिफरेंट नेम्स आप करते हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, आपका सेम फोल्डर में आप रख सकते हैं यहाँ पे। तो इसमें जो है आपका ये सही नहीं है आपका यहाँ पे। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि they have the different name but are of the same file type. तो देखिए फाइल टाइप आपका सेम रह सकता है और साथ में डिफरेंट नेम आप लोग उसमें जो है रखते हैं तो कोई प्रॉब्लम आपकी नहीं रहेगी यहाँ पर। फिर तीसरा दिया हुआ है इसमें कि they have the same name and are of the same type of file. तो देखिए सेम टाइप ऑफ फाइल आपका रह सकता है यहाँ पे, लेकिन सेम नेम के साथ जो है आप लोग नहीं रख सकते हैं सेम फोल्डर में, वो जो है आपका ओवरराइट कर देगा वहाँ पे, यानी कि वो उसमें आपको जो है रिप्लेस करने के लिए बोलेगा उसको, या तो फिर उसमें और भी उसमें एक्स्ट्रा वन टू थ्री करके आपका वो ऐड कर देगा। तो सेम नेम के साथ जो है आप लोग एक फोल्डर के अंदर में फाइल को नहीं रख सकते हैं, तो यही जो है आपका नहीं कर सकते हैं आप लोग विंडो बेस्ड जो आपके कंप्यूटर रहते हैं। तो ऑप्शन थ्री जो आपका करेक्ट आंसर है आपका इसमें। तो आप लोग जो है इस तरह क्वेश्चन थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग बेसिस पे भी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को। फिर अगला क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे दिया हुआ है, क्वेश्चन आपका है कि type of a file name in a computer can be identified by the. तो जैसे कोई भी कंप्यूटर के अंदर में आपका फाइल जो रहता है तो वो किस टाइप का है, तो आपको तो आप लोग जो है उसे किस तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो देखिए उसका EXTENSION देख के आप लोग बता सकते हैं कि हाँ जो भी पर्टिकुलर फाइल है तो वो आपका जो है किस टाइप का है, तो उसका फाइल EXTENSION देख के आप लोग बता सकते हैं बहुत ही ईजिली। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर आपका हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देखिए कि dash is not a common bitmap based file type extension. तो कौन सा इसमें से जो है आपका कॉमन एक बिट, बिटमैप बेस्ड जो है फाइल टाइप EXTENSION नहीं है आपका। तो ऑप्शन में देखिए आपका दिया हुआ O D T, T I F F, P N G या फिर पी सी एक्स दिया हुआ है। तो इसका देखिए राइट आंसर ऑफ वन आपका हो जाएगा, that is O D T आपका है इसमें। तो ओ डी टी जो है आपका फाइल जो आपका एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट आप लोग जो है मतलब कि एक आपका एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट आप क्रिएट कर सकते हैं इसके थ्रू, जिसमें कि बहुत ही वेरियस वर्ड प्रोसेसर रहता है आपका, जैसे आपका राइटर प्रोग्राम आपका हो गया। तो ये आपका एक फाइल है जो कि टेक्स्ट बेस्ड आपके रहते हैं यहाँ पे। बाकी जितने भी आपके दिए हुए हैं यहाँ पे तो ये सारे जो है आपका bitmap based file extension है, लेकिन जो ओ डी टी आपका है तो ये आपका एक फाइल एक एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट है। फिर नेक्स्ट देखिए कि dot C S S file extension usually refer to what kind of a file. तो dot C S S file extension जो रहता है आपका, तो ये यूजुअली किस टाइप ऑफ फाइल को रेफर करती है। तो देखिए ये सारे जितने भी आपके रहते हैं तो ये सारे आपके हाइपर टेक्स्ट रिलेटेड फाइल आपके रहते हैं। तो डॉट सी एस एस इसका देखिए फुल फॉर्म होता है that is for cascading style sheet. तो इसके अंदर में देखिए जो फाइल कंटेंट जो रहते हैं आपके dot C S S extension से, तो ये जो है आपके जो कंटेंट रहते हैं वेब पेजेस के, यानी कि जो वेब पेजेस आप देखते होंगे तो उस तरह के वेब पेजेस को जो है इनका यूज़ किया जाता है, उनको डिजाइन करने के लिए इनका यूज़ किया जाता है। यानी कि फॉर्मेट आपका रहता है डॉट सी एस एस रहती है जो भी आपके वेब पेजेस आपके रहते हैं मेनली। तो देखते होंगे कि आप लोग जो वेब पेजेस आप लोग देखते होंगे तो उसके लिए एक स्पेशल लैंग्वेज होती है that is H T M L का।
तो वो जो है आपके एक मतलब कि हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट आपके मतलब हाइपर टेक्स्ट वो आपके रहते हैं, टेक्स्ट रहते हैं, जो कि एक स्पेशल टेक्स्ट रहता है कि जिसके अंदर में आप लोग एक टेक्स्ट को आप लोग टच करते हैं तो फिर आप लोग जो उसे नए लिंक के थ्रू आप लोग कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये एक तरीके का अलग टाइप का टेक्स्ट आपका होता है। नॉर्मल जो टेक्स्ट आप लोग देखते होंगे अपने बुक या कॉपी में तो वो आपका एक नॉर्मल टेक्स्ट होता है, लेकिन जो वेब पेजेस में जो टेक्स्ट आपका रहता है उसको बोलते हैं हम लोग हाइपर टेक्स्ट हम लोग बोलते हैं। तो उसके लिए एक स्पेशल लैंग्वेज की जरूरत पड़ती है एच टी एम एल का, जो भी आप वेब पेजेस में देखते होंगे कंटेंट जो भी लिखे रहते हैं। तो जो आपका dot C S S file extension आपका रहता है तो वो सारे हाइपर टेक्स्ट रिलेटेड फाइल आपके होते हैं, जो कि मेनली आप लोग देखते होंगे वेब पेजेस में। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट है इस एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो क्वेश्चन देखिए आपका इसमें से है कि which of the following जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, तो इनमें से कौन सा एक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम आपका है। तो ऑप्शन में देखिए दिया हुआ है M S Word, M S Excel, M S PowerPoint या फिर एम एस एक्सेस। तो हमने आपको बताया था कि जो एम एस एक्सेस आपका जो है तो एक डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम आपका है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि which of the following statement is not true about an M S Word document. तो एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट इसमें से सही नहीं है, आपका ट्रू नहीं है। तो देखिए दिया हुआ इसमें कि different portion of a text may have the different fonts. तो डिफरेंट जो पोर्शन टेक्स्ट का आपको होता है तो उसके डिफरेंट फॉन्ट हो सकते हैं। तो देखिए ये चीज़ आप कर सकते हैं, जो भी पोर्शन टेक्स्ट रहते हैं आपके तो उन सभी का अलग अलग फॉन्ट आप कर सकते हैं यहाँ पे। फिर अगला देखिए दिया हुआ है कि different portion of text may have the different font size. तो देखिए फॉन्ट साइज को भी आप लोग कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट, कोई छोटा बड़ा आपका हो सकता है, तो ये भी पॉसिबल है आपके एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में। फिर अगला देखिए आपका दिया हुआ है सी में कि copy paste text can't be deleted. तो कोई भी जैसे मान लीजिए आप लोग कॉपी पेस्ट आप करते हैं किसी भी टेक्स्ट का कहीं दूसरे जगह से, तो उसको आप डिलीट नहीं कर सकते हैं। तो ये चीज़ देखिए आपका रॉन्ग दिया हुआ स्टेटमेंट आपका, कोई भी कॉपी पेस्ट टेक्स्ट आप करते हैं कहीं से भी तो उसको आप आसानी से डिलीट कर सकते हैं। तो यही आप इसमें जो आपका ट्रू नहीं दिया हुआ है, तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे। तो सिंपल क्वेश्चन आपका जो कि आपके बेसिक अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे भी आप लोग इसे सॉल्व कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट देखिए कि which of the following is a basic software of M S Office. तो इसमें से कौन सा जो है आपका एक बेसिक सॉफ्टवेयर है एम एस ऑफिस का। तो इसमें ऑप्शन में दिया हुआ M S Word, M S Excel, M S PowerPoint या फिर एम एस एक्सेस या फिर ऑल ऑफ द अबव. तो देखिए ये सारे आपके जो है एम एस ऑफिस के ही बेसिक सॉफ्टवेयर है, तो ये सारे पैकेज में आपके अवेलेबल होते हैं जो कि हमने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कि एम एस वर्ड is an, तो एम एस वर्ड आपका क्या है यहाँ पे। तो देखिए जो एम एस वर्ड आपका है तो ये जो है आपका एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जिसमें कि आप लोग टेक्स्ट बेस्ड डॉक्यूमेंट को क्रिएट कर सकते हैं। तो ऑप्शन टू जो है इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जितने भी आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे आपके जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस से रिलेटेड है तो वो हमने यहाँ पे पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो आपको कैसा लगा ये लेक्चर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना। और इसी तरीके से जो आपका आगे भी कंप्यूटर क्लास आपका रेगुलर अब चलता रहेगा। और साथ में देखिए pdf भी जो है आपका इसका प्रोवाइड कर देंगे आपको हम एक से दो दिन में, तो उसके लिए आपको ज़्यादा वेट करने की ज़रूरत अब नहीं पड़ेगी, क्योंकि एग्ज़ाम भी आपका होने ही वाले हैं। और साथ में देखिए इससे रिलेटेड हमने जो है पहले भी इन्वायरमेंट का हमने बनाया हुआ है पूरा कंप्लीट लेक्चर्स उसका, और साथ में उसका pdf भी हमने प्रोवाइड किया हुआ है। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।